जय श्री कृष्णा। यथार्थ गीता आज फिर मेरे पास है और सोलहवां श्लोक हम पढ़ चुके हैं। कितना उसको हम ग्रहण कर पाए हैं ये मैं नहीं जानती। आप और हम कोशिश लगातार कर ही रहे हैं, आज नहीं तो कल सफल ज़रूर होंगे। सोलहवें श्लोक में हमने जाना कि हमें अपनी अगली श्वास का नहीं पता कि वो आएगी या नहीं, परंतु जब हम सत्संग में सदगुरु के साथ रहते हैं तो परम लक्ष्य की प्राप्ति में वो हमारी भरपूर सहायता करते हैं। सत्रहवां श्लोक, काश्यश्च परमेध्वास शिखंडी च महारथा धृष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकीश्चाप राजेतः। काया रूपी काशी, जी हाँ, पुरुष जब सब ओर से मन सहित इंद्रियों को समेटकर काया में ही केंद्रित करता है तो परमेश्वास परम ईश में वास का अधिकारी हो जाता है। हमें अपनी समस्त इंद्रियों को समेटना है, हमें उनका दास नहीं बनना, बल्कि उनको अपना दास बनाना है। परम ईश में वास दिलाने में सक्षम काया ही काशी है। काया में ही परम ईश का निवास है। परमेश्वास का अर्थ श्रेष्ठ धनुष वाला नहीं, बल्कि परम ईश में वास करने वाला। शिखा सूत्र का त्याग ही शिखंडी है। आजकल लोग सिर के बाल कटा लेते हैं और सूत्र के नाम पर गले की जनेऊ भी हटा देते हैं, अग्नि जलाना छोड़ देते हैं बस, और मान लेते हैं कि यही संन्यास है, जबकि संन्यास ये नहीं है। शिखा लक्ष्य का प्रतीक है जिसे आपको पाना है, और सूत्र है संस्कारों का। जब तक आगे परमात्मा को पाना शेष है, पीछे संस्कारों का सूत्रपात लगा हुआ है, तब तक त्याग कैसा? त्याग नहीं हो सकता तब तक। संन्यास कैसा? अभी तो चलने वाले पथिक हैं केवल, अभी तो हम रास्ते पर चल रहे हैं, मंजिल बहुत पास नहीं है।
जब प्राप्तव्य प्राप्त हो जाए, पीछे लगे हुए संस्कारों की डोर कट जाए, ऐसी अवस्था में भ्रम सर्वथा शांत हो जाता है। इसलिए शिखंडी ही भ्रम रूपी भीष्म का विनाश करने में मदद करता है। शिखंडी चिंतन पथ की विशिष्ट योग्यता है, महारथी है। शिखंडी बहुत बड़ा महारथी है। दृष्टद्युम्न, दृष्टद्युम्न का अर्थ है दृढ़ और अचल मन। विराट, सर्वत्र विराट ईश्वर का प्रसार देखने की क्षमता इत्यादि दैवी संपत्ति के प्रमुख गुण हैं। सात्विकता ही सात्विकी है। सत्य के चिंतन की प्रवृत्ति अर्थात सात्विकता यदि बनी रहती है तो कभी भी आपके अंदर कोई गिरावट नहीं आ पाती। इस संघर्ष में आप कभी भी पराजित नहीं होते हैं। तो आपको क्या करना है? अपना मन दृढ़ और अचल रखना है। द्रुपदो द्रौपदेयाश्च सर्वशः पृथ्वीपते सौभद्रश्च महाबाहु शंखान ध्वमु पृथक पृथक। अचल पददायक द्रुपद और ध्यान रूपी द्रौपदी द्रौपदी के पांचों पुत्र। बहुत सुंदर नाम है, बहुत प्यार से सुनिए इन नामों को। सहृदयता, वात्सल्य, लावण्य, सौम्यता, स्थिरता इत्यादि साधन में महान सहायक महारथी हैं तथा बड़ी भुजा वाला अभिमन्यु, इन सबने पृथक पृथक शंख बजाए। भुजा कार्य क्षेत्र का प्रतीक है। जब मन भय से रहित हो जाता है, जब कोई भय नहीं रहता, तो उसकी पहुंच बहुत दूर तक जाती है। हे राजन, इन सबने अलग-अलग शंख बजाए। संजय बता रहे हैं ये कि इन सबने अलग-अलग शंख बजाए हैं। कुछ न कुछ दूरी सभी तय कराते हैं, इनका पालन आवश्यक है। इसलिए संजय ने इन सबके नाम गिना दिए हैं। इसके अतिरिक्त कुछ दूरी ऐसी भी है जो मन और बुद्धि से परे है, जिसको हमारे लिए समझ पाना भी शायद इस समय असंभव है।
भगवान स्वयं ही अंतःकरण में विराज कर ये तय कराते हैं। इस दूरी की जो गति है, जो स्थिति है और जो सीमा है, वो हमें नहीं पता। सब कुछ असीम है, अनंत है और हम इसका भान भी नहीं रखते, पर परमात्मा स्वयं हमारे अंदर विराजमान होकर ये सारा कार्य संपूर्ण करा देते हैं। इधर दृष्टि बनकर आत्मा से खड़े हो जाते हैं और सामने स्वयं खड़े होकर वो अपना परिचय भी करा देते हैं। कितनी सुंदर बात है। सघोषो धात्र राष्ट्राणाम हृदयानि व्यदारयत नभश्च पृथ्वी चैव तुमुलो व्यनुनादयन। उन्नीसवां श्लोक। उस घोर शब्द ने आकाश और पृथ्वी को भी शब्दायमान करते हुए धृतराष्ट्र पुत्रों के हृदय विदीर्ण कर दिए। घबरा गए। इन शंखों के नाद से घबरा गए। सेना तो पांडवों की ओर भी थी, किंतु हृदय विदीर्ण हुए धृतराष्ट्र पुत्रों के। वस्तुतः पांचजन्य दैवी शक्ति पर आधिपत्य, अनंत पर विजय, अशुभ का शमन और शुभ की घोषणा धारावाही होने लगे तो कुरुक्षेत्र आसुरी संपद बहिर्मुखी प्रवृत्तियों का हृदय विदीर्ण हो ही जाता है। बहिर्मुखी प्रवृत्तियां जो हैं वो हमेशा भय से परिपूर्ण रहती हैं, इसीलिए अंतर्मुखी होना बेहद आवश्यक है। उनका बल शनैः शनैः क्षीण होने ही लगता है। सर्वथा सफलता मिलने पर मोहमयी प्रवृत्तियां सर्वथा शांत हो जाती हैं। अथ व्यवस्थिता दृष्ट्वा धातृराष्ट्रान् कपिध्वजः प्रवर्ते शस्त्र संपाते धनुरुद्यम्य पांडवः ऋषिकेशं तदा वाक्य मिद महा महीपते। इस प्रकार हमारा ये जो संजय का वाणी थी वो यहाँ पर बीसवें श्लोक पर कुछ समय के लिए विराम, और अब इक्कीसवें श्लोक पर हम शुरू करेंगे अर्जुन ने क्या कहा। तब तक के लिए आप सब मनन करिए, चिंतन करिए, बाह्य प्रवृत्तियों से अपने आप को दूर करके अंतर्मुखी होने का प्रयास कीजिए। जय श्री कृष्णा।